देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर रूबरू रहने के लिए देखते रही एक खबर समय जगत बिद्वानों के हरताल पर जाने से महाविध्यालय की पढ़ाई पर बुरा असर हो रहा है चात्र चात्राओं को सिख्षकों के ना होने से महाविध्यालय में चात्र चात्राओं को पढ़ाया और उन्होंने कहा कि जब तक ऐसी परिशानी है तब तक मैं महाविध्याले को ऐसे ही पढ़ाता रहूंगा और सिक्षकों को भी साथ लाऊंगा महाविध्याले की प्राचारे डॉक्टर तिवारी जी ने तहसीलदार डॉक्टर अनिल गुपता के सेक्षडिक कारी की सराहना की और पत्रकारों ने जब तहसीलदार साहब से अतीती विद्वानों की हरताल के बारे में पूछा तो डॉक्टर अनिल गुपता ने कहा कि मैं अतीती विद्वानों के साथ हूँ और उनकी मांगों को शासन तक पहुचाएंगे और साथ ही समाज में रहने के साथ हम हर गतिविदी में अपना अपनी इस्तेरारी चाहते हैं जारती परेशान है और हमारे पास अगर ज्यान है तो हम उसको बाढ़ना चाहिए गौर्बान में पोने का चाहिए परेशा निरंतर चलता रहेगा जब जब महामित जालाय में किस्टाब की कमी होगी या किलासे नहीं लग रही होगी हम और हम से जोड़े होगे सभी लोग इसकार में बढ़िचाब कर भागी जो अतितिती विद्वानों की जो मागे है यह उनका जाय जाके उनको बात रखन का सासन तक वो बात पहुचाई जाएगी और सीगरी उनकी मागों का या समाधन होगा और सासन उस्वक्ष में कुछ बहतर देना लेगा अच्छा है कुछल वो प्रसाशक भी है और एक अच्छे विध्य जहां है इसान है तो वो हमारे महाविध्याले मैं उनको ने चात्रों की समश्या को समझा क्योंकि सभी अचिति विद्वान स्ट्राइक पर गए हुए हैं ऐसे में उनका आना इस स्वागत योग के कदम है ह हम उनके कार के लिए उनको बहुत-बहुत धहनिवार देते हैं और महाविध्याले में जितने फी स्वाई स्विक्षक हैं उन्हों सभी ने भी आज पर गए हुए हैं और अभी भी आज लिए तो ऐसे सिति में उनका आना हमारे लिए एक स्वागत योग के लिए पलीरा से पुस्पेंदर सिंग की रिपोर्ट देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर रूबरू रहने के लिए देखते रहे खबर समय जगत